नमस्ते दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए पनीर से बनने वाली एक और बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी लेकर आई हूँ। घर में मेहमान आने वाले हों या कुछ स्पेशल घर वालों के लिए ही बनाना हो और समय हो कम, तब आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिएगा। सिर्फ पंद्रह मिनट में बनकर रेडी हो जाती है और टेस्ट ऐसा कि आप उंगलियाँ चाटते रह जाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए हमें इन सब चीज़ों की ज़रूरत है। तो मैंने आठ से दस कली लहसुन लिया है यहाँ पर। साथ ही मैंने यहाँ पे दो हरी मिर्चें हैं जिसे बड़े टुकड़ों में काट लिया है। दो बड़े साइज़ के प्याज थे जिसे रफली चॉप कर लिया है और दो बड़े साइज़ के ही एकदम लाल टमाटर थे पके हुए, वो भी हमने रफली चॉप करके इसमें डाल दिए हैं। अदरक को इस तरीके से जो छोटे टुकड़ों में काट के हम डाल देंगे और इसका एकदम स्मूथ सा पेस्ट बनाकर रेडी कर लेंगे। ये देखिए इसका पेस्ट एकदम रेडी है। तो बस चलते हैं अपने गैस की तरफ। एक कढ़ाई में मैंने तीन बड़े चम्मच ऑयल गरम करने रख दिया था। गरम तेल में दो तेज पत्ता डाल देंगे। साथ ही ये जो तैयार किया हुआ पेस्ट है वो पेस्ट डालेंगे। हाई फ्लेम रखते हुए एक बार अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने ऑयल की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखी है क्योंकि हम यहाँ पे ढाबा स्टाइल बना रहे हैं तो उसमें ऑयल थोड़ा ज़्यादा लगता है। आप चाहें तो ऑयल की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक। नमक से इसका जो कुकिंग प्रोसेस है वो जल्दी हो जाएगा और इसमें अच्छा सा नमकीन टेस्ट भी आ जाता है। अच्छे से मिक्स करके इसे ढककर तकरीबन पाँच से सात मिनट हम कुक करेंगे, जब तक कि ये मसाला अच्छे से तेल ना छोड़ दे और जो भी कच्ची स्मेल है इसमें से चली ना जाए। ये देखिए तकरीबन पाँच से सात मिनट हो चुका है और ये देखिए आप देख सकते हैं मसाले में ना ये जो आप पेस्ट में देख रहे हैं जाली बढ़ने लगी है। जाली पड़ रही है मतलब ये अच्छे से कुक हो गया है। इसकी जो अदरक और लहसुन की कच्ची स्मेल थी वो भी इसमें से जा चुकी है। अब इस स्टेज पे इसमें हम मसाले डाल देंगे। तो एकदम बेसिक मसाले हैं। धनिया पाउडर डाल रही हूँ एक चम्मच, एक चम्मच मैं डाल रही हूँ तीखी वाली लाल मिर्चें, एक चम्मच मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ किचन किंग मसाला और साथ में एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। बस यही बेसिक मसाले हैं। मैं अपनी पनीर की लगभग रेसिपीज़ में किचन किंग ज़रूर डालती हूँ क्योंकि इससे टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है और एकदम ढाबे वाला फ्लेवर आपको मिलता है। मसालों के साथ भी कुछ देर के लिए इसे हम पका लेंगे। उससे पहले मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल दूंगी ताकि जो मसाले हैं वो हमारे जले नहीं और अच्छे से मसाले इसमें फूल जाएं। बहुत थोड़ा सा मैंने पानी डाला है। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच कसूरी मेथी। इसे भी हाई फ्लेम रखते हुए ही इसके साथ कुछ देर के लिए भून लेंगे। अब हम डालेंगे एक स्पेशल Ingredient जो कि है टमाटो केचप। जी हाँ फ्रेंड्स, दो चम्मच आप उसमें टमाटो केचप डालिएगा, इसको बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। इससे आपको एकदम वो जो ढाबे वाला टेस्ट है ना वो टेस्ट मिलेगा। जो कढ़ाई पनीर वगैरह आप मार्केट में खाते हैं ना, बिल्कुल वही टेस्ट आपको इसमें मिलने वाला है। अच्छे से इसको कर दिया है मिक्स। मसाला हमारा सब बढ़िया से भुन चुका है। अब मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच, दो से तीन चम्मच यहाँ पर घर की ताज़ा मलाई, जो दूध के ऊपर मलाई जमती है वही इस्तेमाल की है। आप चाहें तो क्रीम डाल सकते हैं, लेकिन मलाई से सफिशिएंट मतलब में टेस्ट और टेक्सचर आ जाता है। अच्छे से इसको कर लेंगे मिक्स।
बस ये हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। देखिए इसने भी तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। अब हम इसमें अपनी बाकी की जो चीज़ें हैं, जो सब्जियां हैं, वो ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक शिमला मिर्च, जिसको बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है। साथ ही एक जो प्याज है उसको इस तरीके से चार टुकड़ों में काट के ना उसके पेटल्स निकाल ली हैं। ये हमें रॉ ही डालना है, इसको पहले से कुक नहीं करना है। बस इस मसाले के साथ सिर्फ आधे से एक मिनट के लिए आप हाई फ्लेम पे इसे भून लें। देखिए बढ़िया से मैंने इसको भून लिया है। ये आप देख सकते हैं अभी से ही कितनी टेम्पटिंग ये लग रही है। अब इसमें हम डाल देंगे पनीर। तो मैंने 250 ग्राम पनीर को इस तरीके के थोड़े बड़े टुकड़ों में रखा है। मैं यहाँ कच्चा पनीर ही इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो इसको हल्का सा बटर में फ्राई करके या सौते करके भी डाल सकते हैं, लेकिन इस सब्जी में हमें रॉ पनीर ही अच्छा लगता है तो मैंने डायरेक्ट ऐड किया है। इसको हल्का सा हल्के हल्के हाथों से हम मिक्स कर लेंगे। ये देखिए बढ़िया से हमने इसे मिक्स कर दिया है। अब इसमें आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से पानी में जैसी आपको ग्रेवी रखनी हो उस अकॉर्डिंग आप पानी डालें। तो मैंने बहुत थोड़ा सा पानी डाला है because हम इसको रोटी के साथ सर्व करेंगे, तो मैंने थोड़ा इसको थिक कंसिस्टेंसी पे ही रखा है। अच्छे से वापस से हल्के हाथ से इसको हम मिक्स कर लेंगे। और बस लास्ट में मैं डाल दूंगी थोड़ा सा गरम मसाला। मेरी मोस्टली सब्जियों में आपने गरम मसाला, कसूरी मेथी और किचन किंग देखा ही होगा। फ्रेंड्स ये जो तीन मसाले हैं ना, आपके किसी भी खाने को ढाबा या रेस्टोरेंट का टेस्ट देने के लिए इनफ है। तो अपने किचन में ये तीन मसाले आप ज़रूर रखें। देखिए अच्छे से मैंने इसको मिक्स कर लिया है। अब इसे पाँच से सात मिनट के लिए हम ढककर एकदम लो फ्लेम पे छोड़ देंगे। एक से दो बार आप बीच में चला लें जब तक कि जो तेल है वो पूरा ऊपर से निकल ना आए। ये देखिए करीब आठ मिनट हो चुका है। हम अपनी सब्जी चेक कर लेते हैं और ये देखिए क्या बढ़िया से ऑयल ऊपर निकल आया है। सब्जी में जाली बनने लगी है और खुशबू तो बहुत ही ज़बरदस्त आ रही है। लास्ट में एक बड़े साइज़ का टमाटर है जिसके बीज निकाल के बड़े बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है। दो हरी मिर्चें हैं जिसे स्लेट कर लिया है। अच्छे से इसमें कर दिया है मिक्स। बस हमारी सब्जी ऑलमोस्ट रेडी है। गैस का फ्लेम बंद करके हम इसमें डाल देंगे फ्रेश धनिया पत्ता। और इसे मैं सर्व करने से पहले थोड़ी देर इसी तरीके से रख देती हूँ, करीब दस मिनट इसको रेस्ट करने दूँगी। उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ हमारी सब्जी कैसी बनी है। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये हमारी बहुत ही ज़बरदस्त सी पनीर की सब्ज़ी बन करके रेडी है। मेरी बेटी तो इसको कढ़ाई पनीर ही कहती है क्योंकि टेस्ट इसका बिल्कुल वैसा ही लगता है, लेकिन इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है मैं आपको क्या बताऊँ। ना नॉर्मल सब्जी के जैसे जिस नॉर्मल हम जब प्याज भून के बनाते हैं ना तो वो खा, खाने में काफ़ी हैवी हो जाती है। आप इसको इस तरीके से बना के देखिएगा, खाने में इतनी लाइट इतनी हल्की रहती है। ऊपर से सर्व करने से पहले थोड़ा सा पनीर ऊपर से ग्रेट कर दें, इसका लुक्स भी चेंज हो जाता है एंड टेस्ट और भी बढ़ जाता है। तो आशा करती हूँ फ्रेंड्स आज की ये रेसिपी, आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपको कैसी लगी आपका फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। जल्दी ही मिलती हूँ एक नई और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ।